अब हम आते हैं इस अध्याय के अंतिम बिंदु पर। इसको जीवंत बनाने में कौन-कौन से पहलू महत्वपूर्ण हैं, ये जानने के बाद अब हम उस बिंदु पर आते हैं जिसका जिक्र पहले इस रूप में किया गया है कि संविधान संशोधन मूलतः तीन कारणों से हुए। वे तीन कारण जो थे, हम इन 105 संशोधनों को हम उनको बांट सकते हैं। ज़्यादा विस्तार से न जाते हुए हम ऐसे कुछ ही संशोधनों को लेंगे जो सामाजिक दृष्टि से, राजनैतिक दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से और संवैधानिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, जो ज़्यादा चर्चित रहे किन्हीं कारणों से। हम उन्हीं मुद्दों को, उन्हीं संशोधनों का यहाँ संक्षिप्त में जिक्र करेंगे। अन्यथा 105 जो संशोधन हुए हैं उनको क्रमवार आपकी पुस्तक में वो दिया हुआ है, किस वर्ष किस क्रम में संशोधन हुआ, पहला, दूसरा, तीसरा, किस वर्ष हुआ, कौन-कौन से अनुच्छेद प्रभावित हुए और उसका मुख्य विषय क्या था। पहला संशोधन आपको जानना जरूरी है कि आखिर संविधान 1950 26 जनवरी को लागू हुआ तो पहले संशोधन की नौबत कब आ गई? पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में ही हो गया। एक वर्ष के पूर्व ही, संविधान के एक वर्ष पूर्ण करने के पूर्व ही संशोधन की जरूरत पड़ गई उन्नीस सौ इक्यावन, ये आप याद रखें। और इसका जो विषय था उसका संबंध था मौलिक अधिकारों में समानता को लेकर, संपत्ति के अधिकारों को लेकर, और जैसा मैंने बताया भूमि सुधार कानून पर उस समय सरकार का बहुत जोर था। बहुत सारे कानून बनाए गए भूमि सुधार को लेकर, और भूमि सुधार का अर्थ है भूमि की क्वालिटी में सुधार नहीं, उसकी गुणवत्ता में सुधार नहीं, बल्कि भूमि के वितरण में, समाज में भूमि का जो वितरण था वो बहुत ही गलत था। जमींदारों के पास एक और जहां हजारों एकड़ जमीन थी, वहीं ऐसे लाखों किसान थे जिनके पास जमीन ही नहीं थी और वे भूमिहर, खेतीहर मजदूर के रूप में काम करने को विवश थे। और एक दूसरी ओर जमींदार थे जो खुद तो खेती नहीं करते थे लेकिन हजारों एकड़ जमीन पाले हुए थे। ऐसे हजारों लाखों लोग थे जो बड़े शहरों में रह रहे थे, लेकिन गांव में जाकर उन्होंने कई एकड़ जमीन खरीद रखी थी जो व्यर्थ पड़ी हुई थी। तो गरीबी और आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए पहला कई संशोधन हुए जमीनी मामले को लेकर, और पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में ही हो गया। उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा आदि हुए, लेकिन वे हमारे आपकी समझ के लिए उतने महत्वपूर्ण नहीं है, पर सातवां संशोधन बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। पहला संशोधन इस दृष्टि से महत्वपूर्ण हुआ कि यह जानना ज़रूरी है कि संविधान के लागू होने के कितने जल्दी पहला संशोधन हुआ। लेकिन हम आते हैं सातवें संशोधन पर, जो 1956 में हुआ। अर्थात स्वतंत्रता के लगभग नौ वर्ष बाद या गणतंत्र बनने के छह वर्ष बाद। इस संशोधन का संबंध था राज्यों के पुनर्गठन से, जो आज तो बहुत से नए राज्य बने हैं जिनमें छत्तीसगढ़ भी एक है। लेकिन इससे पूर्व सन 2000 वर्ष 2000 में छत्तीसगढ़ बना। इससे पूर्व जो भारत का नक्शा था मोटा मोटा वह नक्शा राज्यों के मामले में 1956 का बना हुआ है। 1956 से लेकर सन 2000 तक, अर्थात 44 वर्ष के काल में बहुत कम नए राज्यों का निर्माण हुआ। और 1956 में जिस तरीके से राज्य बनाए गए, राज्यों का सीमांकन किया गया, वह एक संशोधन के माध्यम से किया गया और यह संशोधन बहुत समय तक जारी रहा। तो 1956 में सातवां संशोधन राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित, केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित। दूसरा, लोकसभा, राज्यसभा में सीटों के पुनर्वितरण से संबंधित और आंध्र प्रदेश, पंजाब तथा बंबई, इनको एक किसी कारण से विशेष दर्जा दिए जाने का प्रावधान स्पेशल कैटेगरी, ये है सातवां संशोधन। फिर आठवां और नौवां संशोधन होता है, दसवां संशोधन होता है 1961 में, जिसका महत्वपूर्ण बिंदु है कि दादरा और नगर हवेली को भारत का अंग बनाया गया। दादरा नगर हवेली आप नक्शे में देखिए, ये द्वीप हैं, इन्हें भारत का अंग बनाया गया। They were treated as a part of India as per this amendment. अगला महत्वपूर्ण संशोधन बारहवां है। बारहवां संशोधन उन्नीस सौ बासठ का। ग्यारहवां संशोधन दादरा नगर हवेली को भारत में शामिल करने का, तो सातवां संशोधन। अब यहाँ पे जो बारहवां संशोधन है वह है गोवा दमन दीव को भारत में मिलाने का। गोवा दमन दीव को उन्नीस सौ बासठ में भारत में मिलाया गया। और थोड़ा सा जान लें कि गोवा दमन दीव पुर्तगाल शासन के तहत था।
अंग्रेज़ लोग तो चले गए, फ्रेंच चले गए, डच लोग भारत से चले गए, लेकिन पुर्तगाल ने अपनी सत्ता, अपनी कॉलोनी बनाए रखी गोवा में और अंततः उन्नीस सौ बासठ में गोवा में एक विशेष परिस्थिति के तहत भारत गोवा, दमन और दीव को पाने में स्वतंत्र सक्षम हुआ, सफल हुआ और उसे भारत का अंग बनाया गया एक संशोधन के द्वारा, जिसे बारहवां संशोधन कहते हैं, उन्नीस सौ बासठ का। ये वही काल है जब चीन ने भारत पर हमला किया था, वही वर्ष है। ऐसे ही चौदहवां संशोधन पांडिचेरी को लेकर, जिस पर फ्रांस का अधिकार था। ये पांडिचेरी को फ्रांस ने छोड़ा, फ्रांस की सत्ता वापस चली गई और पांडिचेरी को भारत का अंग बनाया गया। तो इस प्रकार देखिए, ये जो कुछ संशोधन हैं, इससे किसी विशिष्ट समाज का सरोकार नहीं है या समाज का कल्याण इसके पीछे लक्ष्य नहीं है। इसके पीछे बदलते परिप्रेक्ष्य में, बदलती राजनीतिक परिस्थितियों में होने वाले जरूरी परिवर्तन, तो इसलिए संशोधन का प्रावधान संविधान में होना जरूरी है यदि उसे जिंदा रखना है, जीवंत रखना है। चौदहवां संशोधन पांडिचेरी को लेकर, और जैसा मैंने पूर्व में बताया, पंद्रहवां संशोधन किया गया था न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र बढ़ाने के लिए, 60 से बासठ करने के लिए, वह था पंद्रहवां संशोधन उन्नीस का। तो देखिए 1950 में लागू होता है और उन्नीस यानी 13 वर्षों में 15 संशोधन हुए। तेईसवां संशोधन, अगला महत्वपूर्ण संशोधन पंद्रहवें के बाद, जो होता है 1970 में। तेईसवां संशोधन 1970 में, और इसका इसका महत्वपूर्ण बिंदु का सरोकार समाज से था। एंग्लो इंडियन और कुछ विशेष जातियों को लेकर आरक्षण को पुनः सन 70 से बढ़ाकर उसकी सीमा 80 तक की गई। आरक्षण की सीमा की पात्रता का फायदा कमजोर तबके को, एंग्लो इंडियन को सन 80 तक मिलने का प्रावधान किया गया। मैंने आपको पूर्व में बताया कि संविधान निर्माताओं ने एक समय सीमा तय की थी, आरक्षण की समय सीमा, कि इतने वर्ष तक आरक्षण का फायदा लोगों को दिया जाए। लेकिन चूँकि समाज में उतना अपेक्षित परिवर्तन नहीं हो पाया, निम्न वर्गों को उतना फ़ायदा नहीं मिल पाया, वे इतनी शिक्षा स्तर नहीं पा पाए, इसको समय समय पर इस काल को बढ़ाया जा रहा है। तो ये तेईसवें संशोधन के तहत सन 1970 में आरक्षण के काल को 1980 तक बढ़ाया गया। अब चौबीसवां संशोधन क्या है 1971 का। आप याद करेंगे, मैंने आपको बताया है कि सन 70 से लेकर सन 90 के बीच बहुत ज़्यादा संशोधन हुए। ये बहुत सारे संशोधनों का काल है। 1971 में चौबीसवां संशोधन जो था वो उसके तहत संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार सरकार ने हासिल कर लिया। सं, ऐसा संशोधन जिसके तहत संविधान के किसी भी भाग में संशोधन के अधिकार को पा लिया सरकार ने। और यहीं से शुरू होता है वो खेल जो अंततः 1977-76 में जाके 77 में जाके समाप्त होता है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण चौबीसवां संशोधन था। चौबीसवें संशोधन जो 1971 के उपरांत 1971 में हुआ था, उसमें राष्ट्रपति के लिए भी ये बाध्य कर दिया गया, बाध्यकारी कर दिया गया कि संशोधन विधेयकों को वह स्वीकृति दे। एक और जहाँ यह सुनिश्चित किया गया कि संसद की ताकत बढ़े, अधिकारों पर थोड़ा लगाम लगे, वहीं उसी के साथ साथ संसद की ताकत बढ़ेगी तभी जब संसद के द्वारा बनाए गए संशोधन विधेयकों पर राष्ट्रपति हस्ताक्षर करे। तो कभी ऐसा ना हो कि राष्ट्रपति हस्ताक्षर करने से मना कर दें, उस स्थिति से निकलने के लिए भी चौबीसवें संशोधन में ही यह शामिल कर दिया गया यह बिंदु कि राष्ट्रपति संसद के द्वारा पारित किए गए संशोधनों को, संशोधन विधेयकों को स्वीकृति दे या उसके लिए बाध्यकारी बना दिया गया। इसके बाद कई और भूमि सुधार संबंधी, न्यायालय संबंधी परिवर्तन हुए। एक छब्बीसवां संशोधन बड़ा महत्वपूर्ण है और वह है राजाओं के प्रिवी पर्स और विशेषाधिकारों की समाप्ति। आपको याद होगा 1950 में जब देश स्वतंत्र हुआ था तो उस समय लगभग साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा रियासतें थीं, साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा राजा थे अपने अपने छोटे छोटे क्षेत्र में। जैसे छत्तीसगढ़ स्वयं है, उसके 36 राजा थे छोटे छोटे क्षेत्रों में। और ये राजा अपनी जमीन को सरकार के देने की एवज में सरकार से प्रतिवर्ष एक पेंशन पाते थे। 1950 में जब सरदार पटेल ने भारत के इन रियासतों से अनुरोध किया कि भारत में शामिल हो जाएँ, तो ये लोग शामिल होने की एवज में इन्होंने कुछ पेंशन की मांग की अपनी जीविका के लिए। और जो पेंशन तय हुई रकम भारी थी, बहुत बड़ी बड़ी रकम इन लोगों को दी गई और दी जाने लगी वर्ष दर वर्ष पेंशन के रूप में, जिसके कारण सरकार पर बहुत भारी बोझ पड़ा। और ये पैसा कहाँ से आ रहा था? सामान्य जनता के टैक्स का ही तो पैसा था जो इन पूर्ववर्ती राजाओं को पेंशन के रूप में दिया जा रहा था, तथाकथित राजाओं को। साथ ही इन राजाओं को एक सुविधा और थी, ये अपनी टाइटल का उपयोग कर सकते थे, राजा, महाराज, महाराजा धीराज, दीवान आदि आदि। और इन टाइटलों के मातहत इनको कई सुविधाएँ मिली हुई थी। सरकार ने समाज में सभी को समानता की श्रेणी में लाने के लिए इस अधिकार को भी समाप्त कर दिया। ये जो पेंशन दिया जाता था उसे कहते थे privy purse, P R I V I P U R S E, purse, privileged money. Purse मतलब पैसा, प्रिविलेज विशिष्ट रूप से दिया जाने वाला पैसा, उसे समाप्त किया और इस प्रकार करोड़ों करोड़ों रुपए की बचत सरकार ने की और समाज में समानता लाने में एक बहुत बड़ा कदम उठाया। तो प्रिवी पर्स ये कब समाप्त हुआ? यह होता है 26वें संशोधन में 1971 में। 26वें के बाद अगला विवादित संशोधन या विवादित नहीं और चर्चित संशोधन जिसका मैं जिक्र पूर्व में कर चुका हूं, वह है अड़तीसवां 1975 का, यानी इमरजेंसी लागू होने के बाद का, उनचालीसवां 1975 का ही और बयालीसवां 1976 का। सन चौहत्तर से सन छिहत्तर के बीच में 10 संशोधन हुए। सरकार ने ऐसी सत्ता हासिल की कि ऐसा लगा कि वह तानाशाही के रास्ते पर बढ़ रही है। संविधान में काफ़ी बदलाव हुए। अड़तीसवां संशोधन राष्ट्रपति, राज्यपाल, उपराज्यपाल, इनके द्वारा यदि किसी तरह का आपातकाल घोषित किया जाता है तो उसे न्यायालय में चुनौती न देने संबंधी था, उसे कोई चुनौती नहीं दे सकता था। उनचालीसवां संशोधन इन्हीं के निर्वाचन को भी चुनौती नहीं दी जा सकती थी, इस पर संशोधन किया गया। इन पदों पर आए व्यक्तियों के निर्वाचन की सही या गलत होने पर भी चुनौती नहीं दी जा सकती थी। इसके पीछे कुछ राजनीतिक पृष्ठभूमि है, लेकिन हम उस पर न जाकर के यहाँ संक्षिप्त में जान लें कि सरकार ने अपने उच्च पदों पर रहने वालों के चुनाव पर किसी भी तरह की चुनौती ना दे दिए जाने का अधिकार ले लिया। कहाँ चुनौती? न्यायालय में। यह था उनचालीसवां संशोधन। और बयालीसवां तो जिसका हम बारंबार जिक्र कर चुके हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन जिसमें प्रस्तावना में बदलाव किया गया और जो बदलाव किया गया वह था मूलतः संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य। इसको बदलकर इसमें कुछ नए शब्द डाले गए, जिसमें एक शब्द था सोशलिस्ट और डेमोक्रेसी, सोशलिस्ट सेक्युलर, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष। इन शब्दों को इसमें डाला गया और कुछ और भी बदलाव किए गए। उसके साथ ही जो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है, जो संशोधन के बारे में संसद को अधिकार देता है, ये अधिकार आपको मालूम होना चाहिए आर्टिकल 368 के तहत है। उसमें संसद के अधिकार पर किसी भी तरह की चुनौती नहीं दी जा सकती, ये कहा गया। बयालीसवें संशोधन में स्पष्ट कर दिया कि संसद के द्वारा किए गए किसी भी संशोधन पर संशय होने पर कोई भी न्यायालय नहीं जा सकता। इसके अलावा नीति निर्देशक सिद्धांतों को लेकर कुछ बदलाव किया गया। संसद का कार्यकाल पाँच वर्ष से छह वर्ष किया गया। मौलिक अधिकारों पर संसद में बदलाव का अधिकार मिल गया। आपातकाल की स्थिति को लेकर भी कुछ प्रावधान किए गए और उसे किसी भी तरह के न्यायालयिक रिव्यू के दायरे से बाहर रखा गया, आदि आदि। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के प्रति बाध्य है उसकी बात मानने के लिए इस पर कुछ स्पष्टीकरण आया और ज्यूरी पद्धति को भी समाप्त कर दिया गया। इस प्रकार मैंने जैसा पूर्व में बताया, तिरपन बदलाव हुए। यहाँ मैंने कुछ ही बदलावों का ज़िक्र किया। आपकी पुस्तक में तिरपन के तिरपन बदलाव बिंदुवार दिए हुए हैं, उनमें से आप कुछ को नोट कर लें और समझने का प्रयास करें कि उनके कितने दूरगामी परिणाम हुए। इन तिरपन संशोधनों जो सन जो बयालीसवें संशोधन के तहत किए गए थे, उसके विरुद्ध बाद में मैंने बताया तिरालीसवां और चौवालीसवां संशोधन होता है। तिरालीसवें संशोधन में न्यायपालिका के मूल अधिकारों को वापस उसे दिया गया। सरकार के तीन अंगों के बीच में जो इम्बैलेंस हो गया था, असंतुलन हो गया था, उस असंतुलन को मिटाने के लिए, पूर्व स्थिति को लाने के लिए पुनः संशोधन होता है और न्यायपालिका को वापस वे शक्तियाँ दी जाती हैं जो उसे पूर्व में अर्जित थीं और बयालीसवें संशोधन के तहत जिसे सरकार ने ले लिया था। चवालीसवां संशोधन संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त कर देता है। संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त कर देता है। उसके साथ ही इसमें भी चवालीसवें संशोधन में भी ऐसे कई बदलाव हुए जो बयालीसवें संशोधन में किए गए थे। उन बदलावों को फिर से बदला गया। सशस्त्र विद्रोह की परिभाषित किया गया। राष्ट्रपति उपराष्ट्र के चुनाव के संबंधित मामलों को न्यायालय में और उच्च न्यायालय में ले जाने की अनुमति दी गई इस संशोधन के तहत जो बयालीसवें संशोधन में वंचित कर दी गई थी। तो इस प्रकार तिरालीसवां, बयालीसवां, तिरालीसवां और चवालीसवां संशोधन का आप थोड़ा सा गहन अध्ययन कर लें। ये जो संशोधन है ये सब 1978 तक हो जाते हैं, लेकिन 1980 में एक और संशोधन आता है। आपको याद होगा 10 वर्ष का आरक्षण काल बढ़ाया गया था। तो अब यहाँ पर एक जो अगला संशोधन आता है पचासवां, वह था 10 वर्ष के कार्यकाल को पुनः बढ़ाने का। और 10 वर्ष का कार्यकाल बढ़ाने का यह संशोधन 1980 में आता है, जो उसे 1990 तक करता है। तो कई संशोधन तो इन 105 संशोधनों में कई संशोधन तो इसी को लेकर हुए हैं, कार्यकाल को बढ़ाने को लेकर। बावनवां संशोधन बहुत महत्वपूर्ण है, जिसका जिक्र मैंने पूर्व में किया है, 1985 में आता है और यह संशोधन दल बदल कानून में बदलाव की बात करता है। 1985 में राजीव गांधी के नेतृत्व में केंद्र में सरकार थी और इस सरकार ने ही ये बावनवां संशोधन किया, जिसके तहत दल बदलने को रोकने के लिए कुछ प्रावधान किए गए। यह था बावनवां संशोधन। इकसठवां संशोधन 1989, उन्नीस सौ नवासी, जिसमें न्यूनतम आयु मतदान की घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष की गई। यह है इकसठवां 1989 में। बासठवां संशोधन वही 10 वर्ष के काल को बढ़ाने के संबंधित है, जो आरक्षण से जुड़ा हुआ है। 1990 में 10 वर्ष पूरे होते तो पूर्व होने के पूर्व ही इस सरकार ने 1989 में एंग्लो इंडियन और अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य वर्ग के लिए जो आरक्षण था उसका कार्यकाल 10 वर्ष पुनः बढ़ा दिया। 1990 में एक महत्वपूर्ण संशोधन होता है, जिसके तहत पैंसठवां संशोधन होता है और इस पैंसठवें संशोधन के तहत अनुसूचित जाति जनजाति आयोग का गठन एक एक बहुत महत्वपूर्ण घटना थी, क्योंकि इस आयोग की स्थापना के साथ ये सर्वोत्तम प्रयास था जिसके तहत इन तबके के लोगों के लिए, उत्थान के लिए त्वरित कार्रवाई की जाए। ऐसा महसूस किया जा रहा था कि इनकी प्रगति, इस वर्ग के लोगों की प्रगति में कई बाधाएँ आ रही हैं जिसके निराकरण के लिए ऐसे आयोग की ज़रूरत है और वह संशोधन के माध्यम से ही संभव था। तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ नब्बे में पैंसठवां संशोधन, उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यानवे में उनहत्तरवां संशोधन, उसके बाद सत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे में, जिसमें पांडिचेरी विधानसभा, दिल्ली विधानसभा को चुनाव में भाग लेने का अधिकार, पांडिचेरी और दिल्ली, ये उन्नीस सौ बानवे का संशोधन है, सत्तरवां। आप काल को भी देखें, सन 50 से बानवे हम आ गए हैं और संशोधनों की संख्या है सत्तर। सन 2006 का तिरानवेवां संशोधन बहुत महत्वपूर्ण है हमारे और आपकी दृष्टि से, क्योंकि निजी और बिना सरकारी अनुदान की जो शिक्षण संस्थाएँ हैं उसमें प्रवेश के लिए पिछड़ा वर्ग का आरक्षण का प्रावधान किया गया। आरटीई, राइट टू एजुकेशन को मद्देनजर रखते हुए निजी संस्थाओं में पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण का प्रावधान, उसकी शुरुआत होती है 2006 से। आप देखते होंगे कि आज सभी निजी संस्थाओं में प्रवेश के काल में प्रथम वर्ष में 25% सीट इस वर्ग के लिए आरक्षित करने का प्रावधान है, आदेश है, और जिसके तहत इस तबके के लोग अब निजी संस्थाओं में प्रवेश पा रहे हैं और इनके खर्च का वहन सरकार कर रही है। ये एक बहुत क्रांतिकारी कदम था और जिससे हम और आपको वाकिफ होना चाहिए। तो शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण तिरानबेवां दो हज़ार छह, उसके बाद छियानबेवां ये शब्दों को लेकर है, उड़िया शब्द के स्थान पर उड़ीसा, और इस प्रकार कई बदलाव आते गए। आज की तारीख तक एक हज़ार पाँच, एक सौ पाँच संशोधन हो चुके हैं और जो आने वाले समय में बदलते हुए परिप्रेक्ष्य में और संशोधनों की अपेक्षा की जा सकती है। हमने इन संशोधनों को जैसा तीन श्रेणियों में बांटा तो उससे स्पष्ट हो गया होगा कि प्रथम श्रेणी में संशोधन जो शामिल किए गए हैं वे तकनीकी प्रशासनिक थे, दूसरे व्याख्या संबंधित थे और तीसरे राजनीतिक मामलों से थे। विवादास्पद संशोधन की यदि बात करें तो बयालीसवां, अड़तीसवां, उनचालीसवां और तिरालीसवां था। एक बिंदु जो आपकी जानकारी के लिए महत्वपूर्ण है, आपकी पुस्तक में भी दिया गया है, वह है संविधान की समीक्षा संबंधी। संविधान की समीक्षा अर्थात क्या संविधान में बहुत बदलाव की ज़रूरत है या ये संविधान बदलते हुए समय के साथ अपने को ढालने में सक्षम है? इसको लेकर भी कई बार मुद्दे उठे। नवे दशक के अंतिम वर्ष में, अर्थात सन 2000 से पूर्व, समीचे संविधान को की समीक्षा करने की बात आई और सन 2000 में भारत सरकार ने उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश श्री वेंकट चलैया की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया, जिसका उद्देश्य संविधान के कामकाज की समीक्षा करना था। विपक्षी दल और अन्य ने इसका बहिष्कार भी किया। आयोग को लेकर उठा राजनीतिक विवाद अपनी जगह है, लेकिन समझने की बात यह है कि आयोग ने बुनियादी संरचना में विश्वास जताया है और ऐसे किसी भी कदम की सिफारिश नहीं की जिससे संविधान की बुनियादी संरचना को चोट पहुंचती। बुनियादी संरचना अर्थात वही मूल संरचना जिसको 1973 में परिभाषित किया गया। इससे मालूम पड़ता है कि हमारे संविधान में मूल संरचना के सिद्धांत को बहुत महत्वपूर्ण मान लिया गया है और इसकी पैठ पूरी गहरी जड़ों तक चल चुकी है। अगला बिंदु जो है वह संविधान संशोधन शक्ति संबंधी विवाद और वर्तमान स्थिति को लेकर। मैंने इसमें आपको जिक्र किया है कि संसद के मौलिक अधिकारों से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों में संशोधन करने का संसद को अधिकार है कि नहीं, इसको लेकर समय-समय पर संशोधन हुए। इसमें उल्लेखनीय कि सदन ने सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यावन में, मैंने जैसा बताया, पहला संशोधन जो हुआ था वो इसी मुद्दे को लेकर था। फिर चौथा संशोधन 1955 में और फिर सत्रहवां संशोधन उन्नीस में हुआ, जिसमें मौलिक अधिकारों को सीमित कर दिया गया। और सर्वोच्च न्यायालय ने संसद की इस संविधान संशोधन संबंधी शक्ति को स्वीकार भी किया। जब इसको सीमित कर दिया जाए मौलिक अधिकारों को, तो इससे संसद का अधिकार बहुत बढ़ जाता है और न्यायपालिका का अधिकार उस हद तक कम हो जाता है। और यहीं से घटनाक्रम में काफ़ी परिवर्तन आता है। उन्नीस सौ सड़सठ के गोलकनाथ बनाम पंजाब का मैंने जिक्र किया, गोलकनाथ केस कहकर। और इस गोलकनाथ बनाम पंजाब विवाद में उच्चतम न्यायालय ने अपने पूर्व निर्णय को पलट दिया। उसने कहा कि इस निर्णय के पश्चात, आज के पश्चात संसद को संविधान के भाग तीन के किसी भी उपबंध को संशोधित करने का अधिकार नहीं होगा जिससे कि मौलिक अधिकार छीने जा सकें या सीमित हो जाएं। यह था गोलकनाथ केस। उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए इस निर्णय से एक नई स्थिति उत्पन्न हो गई।
और उसके परिप्रेक्ष्य में 1971 में चौबीसवां संशोधन आता है, जिसका पूर्व मैं ज़िक्र कर चुका हूँ, और न्यायालय के इस निर्णय को रद्द कर दिया जाता है। अर्थात यह स्पष्ट किया जाता है कि संसद को मौलिक परिवर्तन का अधिकार है, मौलिक अधिकारों में परिवर्तन का अधिकार है। गोलकनाथ केस के खिलाफ संशोधन होता है। अर्थात न्यायालय के खिलाफ, न्यायालय के निर्णय के खिलाफ संशोधन, यह टकराव विवाद का उदाहरण है। लेकिन इसे भी चुनौती दी गई। संसद के संशोधन को केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य संवाद के रूप में मैंने आपको बताया, केशवानंद भारती केस, जिसे चुनौती दी गई और 1973 में एक ऐतिहासिक निर्णय आता है। याद होगा, चौबीसवां संशोधन था जिसके तहत उच्चतम न्यायालय ने, उच्चतम न्यायालय के निर्णय को निरस्त कर दिया था संसद ने, तत्कालीन कांग्रेस की सरकार ने। अब इसके खिलाफ केशवानंद केस प्रारंभ होता है और 1973 में उसका ऐतिहासिक निर्णय आता है। और उसे यहाँ पुनः दोहराना चाहूँगा उस पंक्ति को जो ऐतिहासिक बनाती है। संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार है। पहली बात तो ये स्पष्ट कर दी, लेकिन सीमित है। तो बात उसने रख ली कि अधिकार तो है लेकिन सीमित है, संशोधित या सीमित कर सकती है, किंतु संविधान के मूल ढांचे में परिवर्तन करने या उसे नष्ट करने का अधिकार नहीं है। और यहीं से मूल ढांचा, मूल संरचना की बात प्रारंभ होती है, जिसे 2006-10 के संशोधनों में भी बड़ा स्पष्ट परिलक्षित किया गया दिखाई देता है। 1980 में एक मिनर्वा मिल्स केस का जिक्र आपकी पुस्तक में है। मिनर्वा मिल तथा अन्य बनाम भारत सरकार, इसमें उच्चतम न्यायालय ने 1973 के निर्णय को पुनः स्थापित किया है, उसने उसे पुनः प्रतिपादित किया है, कोई बदलाव नहीं किया। अर्थात मूल संरचना वाली बात अब एक एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है सभी के द्वारा। इन निर्णयों के परिप्रेक्ष्य में हम कह सकते हैं कि संविधान के मूल ढांचे में क्या बातें आती हैं, ये शायद अब आपके मन में कौतूहल कौतूहल होगा कि आखिर मूल ढांचे का मायना क्या है, अर्थात क्या है। तो पहली बात, मूल ढांचे का अर्थ है संविधान का लोकतांत्रिक और धर्मनिरपेक्ष स्वरूप बनाए रखने का वचन।
किसी भी तरह का संशोधन यदि सरकार करती है, संसद करती है, तो उसे सुनिश्चित करना होगा कि वह संविधान के लोकतांत्रिक ढांचे और धर्मनिरपेक्ष ढांचे के खिलाफ ना हो। तो पहली पहली बात तो मूल संरचना की ये हो गई। दूसरा, नागरिकों के मौलिक अधिकार और उनकी स्वतंत्रता पर किसी भी तरह का कुठारापात या प्रहार न हो। यानी आप संशोधन कर सकते हैं, पर यह सुनिश्चित करें कि इन बिंदुओं पर, इन बिंदुओं के खिलाफ तो वो नहीं जा रहा है। यदि जा रहा है तो वह संशोधन अमान्य रहेगा। तीसरा, मूल ढांचे की तीसरी बात, लोकसभा और राज्यसभा के वयस्क मताधिकार का आधारित स्वतंत्र निर्वाचन, अर्थात चुनाव जो होंगे, जो अभी हो रहे हैं, जिस तरीके से वही पद्धति अक्षुण्ण बनाए रखने का को सुनिश्चित करना, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। और चौथा, न्यायपालिका की स्वतंत्रता। बयालीसवें संशोधन और अन्य कुछ संशोधनों में जैसा देखा गया कि न्यायपालिका की शक्ति को कम करने का सतत प्रयास सत्ता पक्ष करता है, तो इस के तहत, मूल संरचना के तहत ये बात स्पष्ट हो गई कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता भी उस मूल ढांचे, मूल संरचना के सिद्धांत के तहत आता है, जिसका प्रतिपादन स्पष्ट रूप से उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया। इसके अलावा कुछ और लोगों का मत है कि संघात्मक शासन प्रणाली, संसदात्मक व्यवस्था, मंत्रिमंडलात्मक व्यवस्था, ये भी मूल ढांचा है। इस पर विस्तार पे यहाँ जाने की जरूरत नहीं है, ये किसी अन्य अध्यायों में आप अध्ययन करेंगे, पर फिलहाल ये समझ लें कि जिस तरीके से देश चलता है, जिसमें संसदात्मक प्रणाली है, जिसमें संघात्मक शासन व्यवस्था है और जिसमें मंत्रिमंडलात्मक ढांचा है, ये भी मूल ढांचे में जाना जाएगा। इस प्रकार संसद की संविधान संशोधन की शक्ति के संबंध में आज क्या स्थिति है, इस प्रश्न का उत्तर एक ही पंक्ति में स्पष्ट है कि संसद मौलिक अधिकार सहित संविधान में सभी उपबंधों में संशोधन कर सकती है, संसद संशोधन कर सकती है, परंतु जिसे मैंने लेकिन कहा था पूर्व में, उसे मूल ढांचे में परिवर्तन करने का, बदलाव का, नष्ट करने का कोई अधिकार नहीं है। और वो मूल ढांचे में क्या बातें आती हैं, ये उपर्युक्त चार बिंदु। कुल मिलाकर इस अध्याय का निष्कर्ष क्या, क्या हमने सीखा? संविधान का निर्माण, संविधान को बनाते समय संविधान निर्माताओं ने जनता की अपेक्षाओं के अनुरूप कार्य किया और उन्हें यह सुनिश्चित करना था कि भविष्य भी सुनहरा रहे, यह संविधान सतत रहे, स्थायी रहे। नेहरू का एक प्रसिद्ध भाषण है जिसमें उन्होंने एक शब्द का उपयोग किया है, ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी।
15 अगस्त की रात 14 अगस्त की रात, यानी स्वतंत्रता की पूर्व कुछ क्षण पूर्व उन्होंने जो भाषण दिया वह प्रसिद्ध है ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी, जिसे हिंदी में कहेंगे सामूहिक स्वप्न को भाग्य के साथ करार। We had a tryst with destiny, हमने भाग्य के साथ एक करार किया था, एक समझौता किया था। उसी समझौते के तहत संविधान सभा के सदस्य भी इस आदर्श अर्थात व्यक्ति की गरिमा, आज़ादी, समानता, चाहे वो आर्थिक हो चाहे सामाजिक हो, खुशहाली और राष्ट्रीय एकता, इस पर अखंड विश्वास करने का जो करार था उसे बरकरार रखते हुए संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान बनाया। ये आदर्श आज भी बने हुए हैं और उसके लिए बहुत से कारण जिम्मेदार हैं, अक्षुण्य हैं। न्यायपालिका, कार्यपालिका, राजनेता और एग्जीक्यूटिव, विधायिका, ये सब अब इस पर पूर्ण विश्वास करते हैं और इन पर विश्वास किसी भी तरीके से कम नहीं हुआ है। यही कारण है कि अभी भी 70-80 वर्ष गुजरने के बाद भी न केवल संविधान का सम्मान होता है उसी रूप में जिस रूप में वो लागू हुआ था, उसी स्तर पर जिस स्तर पर वो लागू हुआ था, बल्कि और ज़्यादा सम्मान बढ़ा है, उसे ज़्यादा महत्व दे रहे हैं। जनता की चेतना को जो निर्देशित करने वाले जो मूल्य हैं संविधान के तहत, आज भी वे बरकरार हैं और कारगर हैं, प्रभावशील हैं। तो इस प्रकार बच्चों, ये अध्याय जीवंतता का विस्तार से अध्ययन करने के बाद यहीं समाप्त होता है।